Hello dear friends, welcome to Brain and Psychology. उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। सो फ्रेंड्स, आज हम psychology के एक मेन टॉपिक को समझेंगे, वो है GoalsOfPsychology, कि psychology के मेजर गोल्स कौन कौन से हैं। सबसे पहले तो मैं आपको ये बताऊंगी कि GoalsOfPsychology basically हैं क्या और ये कौन कौन से हैं और कितने हैं गोल्स। इसमें हम बेसिकली क्या देख रहे होते हैं, क्या हम चेक कर रहे होते हैं इन गोल्स में। सो फ्रेंड, जैसे कि हम psychology के मेजर गोल्स की बात कर रहे हैं तो बेसिकली यहाँ पे हमारे पास टोटल 4 मेजर गोल्स हैं psychology के, ठीक है। सो यहाँ मैं आपको ये चारों गोल्स को ब्रीफली Explain करूँगी कि चारों गोल बेसिकली हैं क्या। Okay, so goals of psychology में सबसे पहला गोल अगर जो है वो है Describe, सही है, Describe है। नेक्स्ट उसके बाद आता है Explain, फिर आता है predict एंड लास्ट में हमारे पास आता है control. जैसा कि इस पिक्चर में आपको नज़र आ रहा है कि Describe के साथ लिखा हुआ है what question लिखा हुआ है, Explain के साथ आपको नज़र आ रहा है कि वाई क्वेश्चन लिखा हुआ है, ठीक है। तो इसी तरह हमारे पास predict के अंदर लिखा हुआ है एंटिसिपेट करना एंड control में हमारे पास चेंज करना या मॉडिफाई करना किसी भी बिहेवियर को। सो इससे आपको काफ़ी अंदाज़ा हो गया होगा कि इन चारों गोल्स में हम कर क्या रहे होते हैं। किसी भी डिसऑर्डर को अगर हमने जो है आइडेंटिफाई करना है या डायग्नोज करना है, उसके लिए हमारे पास इन चारों गोल्स को स्टेप बाय स्टेप फॉलो करना बहुत ज़रूरी होता है। इसमें हमें स्टेप्स को फॉलो करना होता है। सबसे पहले Describe करना होता है, किसी भी प्रॉब्लम को Describe करना है, उसके बाद हमें उस प्रॉब्लम को Explain करना है, predict करना है उसके बाद, और फिर एंड में जाके उसे हम control करते हैं कि हम control के स्टेप पे सबसे लास्ट में जाते हैं। जब हम Describe कर लेते हैं कि व्हाट मतलब कि प्रॉब्लम है क्या, ओके, Describe में हम देखते हैं कि प्रॉब्लम है क्या। किसी भी इंसान जो आपके पास क्लाइंट आया है या आपके पास पेशेंट आया है तो उसे प्रॉब्लम क्या है। फिर हम देखते हैं कि वो Explain करते हैं कि अगर वो प्रॉब्लम है तो वो प्रॉब्लम क्यों है, उसकी वजह क्या है, उसका रीज़न क्या है। इंसान की किसी भी मेंटल डिसऑर्डर या फिर मेंटल इलनेसेस की अगर वजह है तो वो क्या है, ठीक है। तो यहाँ पे हम Explain कर रहे होते हैं। एक साइकोथेरेपिस्ट या साइकोलॉजिस्ट जो भी इन गोल्स को फॉलो करते हुए डायग्नोसिस कर रहा होता है तो वो Explain के स्टेप में वाई के क्वेश्चन को आंसर करता है कि ये प्रॉब्लम अगर है जो हमने Describe कर दी है तो वो क्यों है। तो यहाँ पे Explain का स्टेप आता है और आफ्टर एक्सप्लेनिंग कि वो प्रॉब्लम क्यों है, अब यहाँ पे प्रेडिक्शन आती है थर्ड स्टेप में। जो है वो साइकोथेरेपिस्ट या साइकोलॉजिस्ट जो है वो बेसिकली अब predict करने का अपने उस क्लाइंट को कि ये क्लाइंट इन फ्यूचर क्या रिस्पॉन्सेज देगा, किस तरह का बिहेवियर शो कर सकता है, क्योंकि इस बंदे को ये ये मसले हैं, इसकी वजह ये है। तो इन फ्यूचर अगर वो इस तरह के सिचुएशन से गुजरेगा या इस तरह की चीज़ों को फेस करेगा जो Explain उसने बता दी है कि इस वजह से इसको ये डिसऑर्डर है, तो उसके बारे में एक साइकोथेरेपिस्ट या साइकोलॉजिस्ट या कोई भी मेंटल हेल्थ प्रोफेशनल जो है वो predict कर सकता है इन गोल्स को फॉलो करते हुए कि हमारा क्लाइंट फ्यूचर में किस तरह का बिहेवियर शो कर सकता है, ठीक है। उसके बिहेवियर को predict कर रहा होता है बेसिकली एक थेरेपिस्ट या साइकोलॉजिस्ट वगैरह, ठीक है। एंड उसके बाद हमारे पास आता है control का। control का स्टेज आती है हमारे पास सबसे लास्ट। इसमें क्या होता है बेसिकली, यहाँ पे अब जो थेरेपिस्ट है या जो मेंटल हेल्थ प्रोफेशनल है, जो भी उसको चेक कर रहे हैं, डायग्नोज कर रहे हैं, जिसने डायग्नोज कर लिया है, अब वो बताएगा कि हम इसे control कैसे कर सकते हैं। हमारा जो क्लाइंट है उसके बिहेवियर को, जो मेल एडेप्टिव बिहेवियर वो शो कर रहा है, नेगेटिव बिहेवियर शो कर रहा है, नेगेटिव इमोशंस उसे आ रहे हैं, तो उसको किस तरह चेंज किया जा सकता है, किस तरह मॉडिफाई किया जा सकता है, किस तरह से control करेंगे हम। तो यहाँ पे थेरेपिस्ट फोर्थ स्टेप में आके उस अपने क्लाइंट को सिर्फ जो है वो Describe, Explain और predict ही नहीं करता, बल्कि उसे control करने के भी तरीके बताता है और अपनी जो है टेक्निक्स यूज़ करता है उसके उस बिहेवियर को जो डायग्नोस हुआ है उसको control करने के लिए, उसको प्रॉपर जो है एक ह्यूमन बीइंग की तरफ ले जाने के लिए। सो गाइस, ये GoalsOfPsychology की ब्रीफ सी एक्सप्लेनेशन थी जो मैंने आप लोगों के साथ शेयर की है। आप लोगों के साथ जो है मैं जितनी इन्फॉर्मेशन शेयर कर सकती थी, मैंने GoalsOfPsychology की कम से कम टाइम में मैंने वीडियो बना के आपके साथ शेयर की है। और अगर आपको इसमें कोई भी क्वेश्चन है, कोई भी आपको क्या मैं क्वेरी है, तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछ सकते हैं, मैं आपका आंसर ज़रूर करूँगी जितना जल्द हो सकेगा। और अगर आप किसी भी psychology से रिलेटेड टॉपिक पे किसी भी तरह की वीडियो चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में ये भी बता सकते हैं, मैं आपके लिए ज़रूर उस टॉपिक पे जितनी हो सकेगी ईजी वे में Explain करके वीडियो बना दूँगी आप लोगों के लिए हर टॉपिक पे, जिस टॉपिक से रिलेटेड आपको मटेरियल चाहिए होगा। शॉर्ट चाहिए तो वो भी बता दें, लॉन्ग चाहिए तो वो भी बता दें। मैं अपने व्यूवर्स के लिए हर तरह की वीडियो उर्दू में, हिंदी में, इंग्लिश में, जिस ज़बान में आप चाहें मैं आपके लिए बना के अपलोड कर सकती हूँ। सो प्लीज़ आप मुझे ज़रूर अपने कमेंट्स में बताइएगा कि आपको वीडियो कैसी लगी, और अगर आपको इस तरह की और अच्छी अच्छी वीडियोस चाहिए तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। एंड अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक करना भी मत भूलिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना तो बिल्कुल भी मत भूलिएगा। Well, thank you so much and bye bye.